वालकॉम टू जाभिनमीट के हैल्प हेलो फ्रेन्ड्स कैसे आप उमिंद करतू हां सब अच्छी होंगे आजकी वूडियो के बार में बात करने वाले है यह दोलीकनाजल क्रिम के बारे में बात करने वाले हैं दिखे फनेर्स फंगी रैप क्रीम का कमपोसन रहता है लूली कनाजोल क्रीम वन परसेंट जो की 10 ग्राम में आती है और यह रैपिड कैम हेल्थ केर कंपनी का अच्छी क्वालिटिक प्रटक्ट है इसकी कीमेत रहती है 180 रुपीज 120 रुपेज की कीमेत रहती है तो हम इrate ज стор के बारे में पूरी जानकारी लेंगे लूली कनाजोल क्रीम एती है लेकिन वाटबी क्रीम जो की रैपिड कैम हेल्थ केर कंपनी का प्रोड़क्ट है यह भी एक अच्छी कंपनी है और एक अच्छी कॉलिटी का प्रोड़क्ट है जैनरिक product है लेकिन बहुत ही अच्छा product है यह बहुत ही इसका बहुत ही result देखा गया है तो friends हम देखते हैं इसके बारे में कि यह किस काम आती है तो लुलीकनजोल क्रीम को specially इस्तेमाल किया जाता है fungal infection को खतम करने के लिए जब कहीं body में fungal infection होता है तो fungal infection वहांपे होता है जहांपे हमारे श्रीर पर काई हवा नहीं लगती है जहांपे श्रीर पर नमी होती है तो हांपे fungal infection होता है हमारे body में fungus घुच जाते हैं तो उसकी वज़े से वहांपे बहुत ही अलरजी होती है तो उन से भी condition में लूलिकनाजूल क्रीम को इस्तिमाल किया जाता है लूलिकनाजूल क्रीम को इस्तिमाल करने से पहले डॉक्टर की अडवाइज लेनी होती है लूलिकनाजूल को specially दाद, खाज, खुजली के लिए इस्तिमाल किया जाता है दाद हो या खाज हो या खुजली हो या कहीं बोडी में कहीं पर दाद खाज के ओपर जलन हो रही है या फिर जांगों में खुजली हो जाना जांगों की खुजली को यह बहुत ही जल्दी यह कवर करती है उसको ठीक करती है लुलिकनाजोल क्रीम को फंगल इंफेक्शन के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है लुलिकनाजोल क्रीम पुरानी खुजली के लिए बहुत ही बहतर दवा है लुलिकनाजोल क्रीम चेहरे के दाग दब्बे भी ठीक कर देती है लाल चकते भी ठीक कर देती है लूलिकिनाजोल क्रीम को बेक्टिरियल इंफेशन को ठीक करने के लिए भी इस्तिमाले में लाया जाता है केल मुहन से या चोटका निशान या दागडबबे हो जाना या पिमपल्स हो जाना उन कंडिशन में भी इसको इस्तिमाल कieder जाता है दावद खाज बुजलिय शुक्की खारिश या लाल दाने हो जाना तो उन सभी कंडिशन में फंगी रहा यानि के लूलिक नसौल क्रीम को इस्तिमाल में लाया जाता है तो फ्रेंड से इसका 180 रुपाय रेट है या आपको डिसकाउंट में नजदी की मेडिकल कमेट से आसानी की मेडिकल कमेट से आपको असानी से मिल जाएगा दवाई का अवर डोज नहीं लगाना चाहिए बच्चों के पहुंसे दवाद दोर रखनी चाहिए दवाई का कोरस पूरा करना चाहिए और बिना डॉक्टर के सला से आप इस तो इस्तेमाल ना करें वीडियो को डिस्क्रि पूरी में तब तक के लिए बाई बाई ठीकर थेंक्यू अलोपैथिक और आयर्वेदिक दवाईयों की संपुर्ण जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यावाद